दोस्तों इस प्रकार का diwali decoration झालर लाइट बनाने के लिए जो मोबाइल की बैटरी से भी चलेगा और मोबाइल की चार्जर से भी चलेगा, सबसे सस्ता और टिकाऊ झालर लाइट बनाने के लिए इस वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिएगा। इसमें दोस्तों ना कोई सोल्डरिंग आयरन की जरूरी है, ना कोई एक्स्ट्रा दिमाग लगाने की जरूरी है, एक बच्चा भी बना लेगा। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। बैटरी से चलने वाला झालर लाइट दोस्तों बनाने के लिए सबसे पहले इस तरह का आपको फाइव एम एम का एलईडी बल्ब लेना होगा जो मल्टी कलर का, ये सेवन कलर में जलता है। उसके बाद दोस्तों कुछ वायर ले लेना है, जो मुलायम वायर आता है वो वायर ले लेना है, जैसे दो मीटर चार मीटर में आपको बनाना है। उसके बाद दोस्तों एक पुराना बैटरी आप ले लीजिएगा चार वोल्ट का, या मोबाइल का बैटरी आप ले लीजिएगा। अगर मोबाइल का बैटरी नहीं है तो किसी भी कीपैड फोन की जैसे चार्जर आता है जिसका लीड टूट जाता है तो हम लोग इसको फेंक देते हैं, तो इस तरह का चार्जर आप ले लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों इसका कनेक्शन कैसे करना है हम आपको सेटअप बाय सेटअप इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम शुरू करें। इस तरह कोई भी आप एक एलईडी ले लीजिए, इसमें आपको प्लस माइनस पहचान लेना है। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों तो इसमें आपको दो तार मिलेगा, एक छोटा और एक बड़ा तार मिलेगा। तो छोटा वाला माइनस है और बड़ा वाला प्लस है, यानी छोटा वाला किस में जोड़ेंगे, जो काला तार है दोस्तों, तो छोटा वाला को हम काला तार में जोड़ेंगे और जो बड़ा वाला है उसको लाल तार में हम जोड़ेंगे। तो इस तरह आपको जोड़ देना है। चलिए दोस्तों कैसे जोड़ना है हम आपको बताते हैं। तो इस तरह जो छोटा वाला है उसमें हम काला वाला तार को इस तरह जोड़ देंगे। तो दोस्तों इस तरह देखिएगा हम जोड़ दिए, इसमें दोस्तों दोनों में नहीं सटना चाहिए। उसके बाद दोस्तों दूसरा एलईडी को हमको जोड़ना है। देख सकते हैं दोस्तों ये आधे फीट के करीब हम इतना पर ले लिए। उसके बाद दोस्तों आपके पास कटर होगा तो बहुत आसान है इसको काटना। अगर कटर नहीं है तो हम आपको बताएंगे कि आप किस तरह काटेंगे। तो देख सकते हैं इस तरह दोस्तों इसमें जो सिर्फ कवर जो रहता है वायर में वही हम काटे हुए हैं। तो आप कैसे काटिएगा, तो इस तरह नौ से थोड़ा सा आप खींचिएगा ना इस तरह, तो देख सकते हैं इसको हम काट दिए, देखिएगा, ताकि ये मुलायम वाला तार है बहुत आसानी से नौ से भी कट जाता है। तो इसमें हमको झालर लाइट बनाने में बहुत आसान है। फिर दूसरा एलईडी दोस्तों आप लीजिएगा और देख सकते हैं इसमें भी बड़ा टांग आपको मिल जाएगा और छोटा टांग मिल जाएगा। तो बड़ा वाला को लाल में जोड़िएगा, इस तरह लाल में जोड़ दीजिएगा और छोटा वाला को काला में जोड़िएगा। जो तो इस तरह देखिएगा तो दोस्तों हम इसमें लगा दिए। जो छोटा वाला वायर था वो माइनस के जो छिले हुए थे उसमें लपेट दिए, और जो बड़ा वाला वायर था जो प्लस वाला को हम छिले हुए थे प्लस वाला पर इसको इस तरह हम लपेट दिए। तो इस तरह लपेटते जाइएगा। फिर तीसरा एलईडी लीजिएगा, सेम तरीका से आप लपेट दीजिएगा। तो इस तरह दोस्तों लपेटते लपेटते आप चाहे तो पचास बल्ब आसानी से इसमें लपेटकर मोबाइल की बैटरी से इसको जला सकते हैं। चलिए दोस्तों फटाफट हम 20 बल्ब लिए हुए 20 बल्ब को इसको कनेक्शन कर देते हैं, उसके बाद हम फिर मिलते हैं। तो दोस्तों देखिएगा जितना वायर लिए थे और जितना एलईडी लिए थे सबको हम आधा फीट पर जोड़कर तैयार कर दिए। तो इस तरह दोस्तों आपको जोड़कर तैयार कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको इसमें लगाने के लिए लास्ट सिरा में देख सकते हैं एक वन ओम का रेजिस्टेंस ले लीजिएगा। जो यहाँ पे देख सकते हैं रेजिस्टेंस इसको प्रोटेक्शन के लिए दोस्तों बहुत ज्यादा जरूरी है। इससे लीजिएगा तो बॉल पर ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो इसको प्लस वाला टर्मिनल पर आप आसानी से इस तरह जोड़ दीजिएगा। यहाँ पर दोस्तों कहीं पर भी हम आपको सोल्डरिंग आयरन का इस्तेमाल नहीं किए हुए हैं। तो यहाँ पे देख लीजिएगा इस तरह जोड़ दीजिएगा, देख सकते हैं इस तरह जोड़ दीजिएगा। जो रेजिस्टेंस से होते हुए करंट जाएगा, ये माइनस का हो गया, ये प्लस का हो गया, ये काला वाला तार, ये लाल वाला तार हो गया। अब किसी एक बैटरी से चलिए हम इसको चेक करते हैं। तो इस पे हम जोड़ देंगे, उसके बाद इस रेजिस्टेंस को प्लस वाला बस हटाएंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों ये वर्क कर रहा है। तो इस तरह जोड़ देना है। अब किसी चार्जर से दोस्तों जलाना है तो यहाँ पे देखिए हम चलिए यहाँ पे बोर्ड रख लेते हैं। और ये चार्जर है जो कीपैड फोन की जो चार्जर है हम पहले आपको बताए थे। तो इस चार्जर को इसमें लगाएंगे, स्विच को ऑन करेंगे और काला वाला तार इसमें भी है और लाल वाला तार, तो काला वाला को काला वाला में हम जोड़ देंगे और जो लाल वाला तार है दोस्तों यहाँ तार में नहीं जोड़ना है। ये रेजिस्टेंस को जो आउट वाला तार है यहाँ पे हम इसको जोड़ेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों ये वर्क कर रहा है। तो दोस्तों इस तरह का झालर लाइट आप अपने घर पे बहुत कम खर्चा में और टिकाऊ बना सकते हैं, जो देखने में बहुत ज्यादा बेहतरीन लगेगा। शायद आपको अभी लाइट जल रहा है, जैसे 50 वाट की बल्ब जल रहा है तो आपको पूरा क्लियर नहीं दिखाई देता होगा। हम चलिए लाइट को बंद करते हैं, उसके बाद हम आपको फिर दिखाएंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं हम लाइट को अभी बंद कर दिए हुए हैं, तो देखने में कितना बेहतरीन ये लग रहा है। तो इस तरह दोस्तों बहुत आसानी से आप इस तरह का झालर लाइट अपने घर पे बना सकते हैं। इसमें दोस्तों आपको कोई भी सोल्डरिंग आयरन की जरूरी नहीं है, ना दोस्तों कोई एक्स्ट्रा दिमाग लगाने की जरूरी, बहुत कम खर्चा में सस्ता और टिकाऊ झालर लाइट बना सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।